कई बार सरकार की गलत नीतियों की वजह से विद्यार्थियों का एक समूह दूसरे विद्यार्थियों के समूह के सामने माननीय कोर्ट के दहलीज पर खड़ा हो जाता है। जिस प्रकार से माननीय पटना हाईकोर्ट और माननीय त्रिपुरा हाईकोर्ट के द्वारा NIOS से डीएलएड करने वाले प्रशिक्षुओं के फेवर में फैसला देते हुए उन प्रशिक्षुओं को भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए पात्र कर दिया गया था। उसके बाद से एनसीटी और एमएचआरडी मिनिस्ट्री ने भी 18 मंथ के NIOS deled कोर्स को आने वाली शिक्षक भर्ती के लिए पूरी तरीके से पात्र मान लिया था। लेकिन माननीय गुवाहाटी हाईकोर्ट के द्वारा nios deled प्रशिक्षुओं के पात्रता पर फिर से एक बार सवाल चिन्ह लग गया है। स्क्रीन पर आप आसाम राज्य के माननीय गुवाहाटी हाईकोर्ट के एक आदेश को देख पा रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं 23 नवंबर 2020 को ये ऑर्डर जारी किया गया है और इसमें यही बातें लिखी गई हैं कि माननीय पटना हाईकोर्ट और माननीय त्रिपुरा हाईकोर्ट ने जिस प्रकार से 18 मंथ के nios deled प्रशिक्षुओं को पात्र किया है, लेकिन जब सरकार ने ये nios deled कोर्स बनाया था तो उस समय इन सर्विस टीचर्स यानी कि जो पहले से शिक्षक हैं उनको मेन धारा में लाने के लिए ही इस कोर्स का निर्माण किया गया था। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि आरटीई एक्ट के बाद पूरे देश भर में सभी शिक्षकों को अनिवार्य रूप से शिक्षक बनने की ट्रेनिंग लेनी होती है और टेट सीटेट भी क्वालिफाई होना होता है। तो ऐसे टीचर्स जो, जो कि सरकारी विभाग में पहले से शिक्षक थे या फिर प्राइवेट में शिक्षा का कार्य कर रहे थे, लेकिन वह डीएलएड या फिर बीएड जैसे कोर्सेज की ट्रेनिंग उन्होंने नहीं ले रखी थी, उन्हीं के लिए nios deled का कॉन्सेप्ट भारत सरकार के द्वारा लाया गया, जो कि पहले से शिक्षक थे उनको डिस्टेंस लर्निंग के माध्यम से शनिवार और रविवार सिर्फ क्लास करके डीएलएड का कोर्स 18 मंथ में कंडक्ट कराया गया था। कई केसेस में देखा जाता है कि जब किसी एक राज्य के माननीय कोर्ट के द्वारा कोई फैसला किसी मुद्दे पर दिया जाता है और अगर वही मुद्दा किसी दूसरे राज्य में चल रहा होता है तो उस माननीय कोर्ट के द्वारा पहले वाले फैसले को ही आधार बना करके फैसला दिया जाता है। लेकिन जिस प्रकार से माननीय गुवाहाटी हाई कोर्ट के द्वारा इस मुद्दे को फिर से सुना जा रहा है, उसको देखते हुए ये कहा जा सकता है कि NIOS से डीएलएड प्रशिक्षुओं के लिए आने वाले भविष्य में खतरे की घंटी बज सकती है। हालांकि अभी इस केस में दो वीक में फिर से सुनवाई होने जा रही है, जिसमें अंतिम रूप से फैसला माननीय गुवाहाटी हाईकोर्ट के द्वारा दिया जा सकता है। यहाँ पर जो रेगुलर कैंडिडेट होते हैं डीएलएड के, जिन्होंने दो वर्ष का रेगुलर कोर्स किया डीएलएड का, वह पूरे विरोध में होते हैं nios deled कैंडिडेट्स के, क्योंकि उन्होंने दो वर्ष प्रत्येक वर्ष लगभग पचास हज़ार रुपये फी दी है, जबकि NIOS से डीएलएड कैंडिडेट सिर्फ छः हज़ार रुपये सालाना फीस के तहत उनको आने वाली शिक्षक भर्ती में मौका दिया जा रहा है। तो निश्चित तौर पर दोनों के अपने तर्क सही हैं, लेकिन जिस प्रकार से भारत सरकार के द्वारा पहले ये तय किया गया था कि सिर्फ इन सर्विस टीचर्स के लिए ही ये कोर्स मान्य होगा, देखना दिलचस्प होगा कि माननीय गुवाहाटी हाईकोर्ट क्या कुछ फैसला देती है, क्योंकि इनके फैसले के बाद ही पूरा खेल बदल सकता है। और जिस प्रकार से माननीय पटना हाईकोर्ट या फिर माननीय त्रिपुरा हाईकोर्ट के फैसले के बाद से एनसीटी ने पूरे देश भर में nios deled अभ्यर्थियों को मान्य किया था, अगर माननीय गुवाहाटी हाईकोर्ट के द्वारा इसके विरोध में कुछ फैसला दिया जाता है तो अब देखना होगा कि एनसीटी या फिर एमएचआरडी मिनिस्ट्री इस पूरे फैसले का किस प्रकार से साथ देती है या फिर किस प्रकार से इस फैसले को इम्प्लीमेंट करती है पूरे देश भर में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।